Hello everybody, welcome to our YouTube channel PCPCLASSES। तो आइए करते हैं board paper 2019 का पहला क्वेश्चन। तो यहाँ पे ये दिया गया है कि if in an AP A is 15, D is minus three and A N is 0, then find the value of N। तो मैं इसे एक बार और लिख लेता हूँ और फिर इसको करते हैं सॉल्व। तो जैसे यहाँ पे ये पहला क्वेश्चन है, तो यहाँ पे ये दिया हुआ है कि जो ए वन है ये 15 है और जो डी है ये दिया हुआ है माइनस थ्री और ए एन जो nth टर्म है इसका ये ज़ीरो दिया हुआ है और ये कह रहा है कि जो एन की वैल्यू है वो क्या हो सकती है। तो यहाँ पे क्योंकि A N A N zero दिया हुआ है तो A N is equal to zero और ए एन का फॉर्मूला हम जानते हैं A one plus N minus one into D is equal to zero. क्योंकि यहाँ पे ए वन फिफ्टीन है तो इस ए वन की जगह पे हम यहाँ पे लिख लेंगे फिफ्टीन प्लस एन, जो हमको निकालना है कि कौन सा टर्म है ऐसा जो ए एन मतलब nth टर्म ज़ीरो दे देगा, तो वही एन की वैल्यू हमें निकालनी है। तो एन को हम ऐसे ही रहने देंगे और जो डी है ये है minus three is equal to zero, तो एन माइनस वन और जो माइनस थ्री है क्योंकि ये मल्टीप्लाई में है तो अभी हम इसको रहने देंगे, इस फिफ्टीन को हम इधर ले आते हैं तो ये हो जाएगा माइनस फिफ्टीन। तो n minus one is equal to, क्योंकि ये मल्टीप्लाई में है तो माइनस थ्री डिवाइड में आ जाएगा तो minus fifteen upon minus three, ये माइनस और ये माइनस कैंसिल हो जाएगा और थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, तो फाइव पे ये कैंसिल हो गया, तो n minus one is equal to five और यहाँ पे ये जो एन है ये एज इट इज़ रह जाएगा और जब ये इधर आएगा तो ये हो जाएगा प्लस वन, तो plus, five plus one it is six, so the answer is six, मतलब जो सिक्स्थ टर्म है वो ज़ीरो है। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर वन हो गया।